हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको आँखों के काले घेरे को दूर करने के लिए यानी कि Dark Circle को दूर करने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे से आपकी आँखों के काले घेरे पूरी तरह से दूर हो जाएंगे, साथ ही आपकी त्वचा में काफ़ी चमक भी आएगी। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लेना वीडियोस को नोटिफिकेशन पाने के लिए। सबसे पहले आपको चाहिए होगा एलोवेरा जेल। आप एलोवेरा की ताज़ी पत्तियों से जेल निकाल कर इस्तेमाल में ला सकते हैं। एलोवेरा के इस्तेमाल से Dark Circle दूर होते हैं, यह त्वचा को मॉइस्चराइज करता है, साथ ही यह आपकी त्वचा में नमी बनाए रखता है। एलोवेरा जेल लेना है, अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है। आपको लेना है लेमन पील पाउडर थोड़ी सी मात्रा में, ये आपको मार्केट में भी मिल जाएगा, या फिर आप नींबू के छिलकों को धूप में सुखा लें और उसका पाउडर तैयार करके आप रख लें। यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है त्वचा के लिए, त्वचा के दाग धब्बों को दूर करने में, त्वचा के कालेपन को दूर करने में। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है ऑरेंज पील पाउडर यानी संतरे के छिलके का पाउडर। इसे भी आप घर पर आसानी से तैयार कर सकते हैं। संतरे के छिलकों को आप सुखा लें और फिर बारीक पाउडर तैयार करके आप स्टोर करके रख लें। यह विटामिन सी से भरपूर होता है, जिससे आपकी त्वचा को पोषण मिलता है, साथ ही त्वचा के दाग धब्बे कालापन को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। इसके बाद आपको इसमें रोज वाटर इस्तेमाल करना है। गुलाब जल के इस्तेमाल से Dark Circle तेजी से दूर होते हैं, साथ ही यह आंखों को ठंडक देता है। इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आपके पास संतरे के छिलके का पाउडर यानी ऑरेंज पील पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह पर संतरे के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इसका इस्तेमाल करना है आपकी आंखों के चारों ओर इसे लगाएं। ध्यान रहे ये आपकी आंखों में ना जाने पाए, इससे आपकी आंखों में जलन हो सकती है। इसे आंखों के चारों ओर लगाएं और 10 मिनट के लिए लगा रहने दें। फिर नॉर्मल पानी से, ठंडे पानी से इसे धो लें। इसके कुछ ही इस्तेमाल से आपके आंखों के Dark Circle पूरी तरह से दूर हो जाएंगे। अगर आप इसे चाहें तो पूरे चेहरे पर इस्तेमाल कर सकते हैं। पूरे चेहरे के दाग धब्बों को और कालेपन को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है ये। इसका इस्तेमाल करके देखें, आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को क्लिक कर लें नए वीडियोस को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।